लेते गए एक बात मैं भी अपने एक्स्पीरियंस से कह सकता हूं कि जो कि जब भी कोई नई चीज करता है कोई आदमी पहले उसका विरोध होता है दुनिया की सबसे पहली रेल गाड़ी और सबसे पहले जहाज का विरोध हुआ था एक एक विरोध हुआ प्रसमें पिस्पोर जायेएंगे पहले विरोध होता है फिर सफ्ट करते हैं आदमी ले सकते है जिनके दिल में जुनून हो और जिनको प्रमात्मा ने इतनी बुद्धी इतना बल भक्षा हो किसी के जीवन में कोई चेंज ला सके भाई आज के जमाने में भाई भाई का कतल कर रहा है पैसे की दुनिया हो गई लंबी दोड़ है मंजिल कोई नहीं है जिदर पडोसी भाग रहा है उदरी हम भाग रहे है मेरा एक शेर है वो आदमी बहुत दुखी है जिसका पडोसी सुखी है हम अपने दुखों से उतना दुखी नहीं जितना उसके सुखों से होते हैं तो हम यह नहीं सोचते हैं अगर पडोसी कार ले ले हम भी महिनत कर के इस से बड़ी कार लेंगेह में यह सोच देंकोई वात नहीं हौरagit कार जाता है इसकिन किसी स्करेज दाल भी देते हैं हम। हमारे कला है लेकिन तरख्की अब होगी जब दोनों पडोसी कारों बाले हो जाएंगे दूसरे की कार खराब नहीं करनी अपनी कार बड़ी करनी है तो एक टीचर का बेटा हूं मैं भी पिता जी मेरे में बीसी बीड साइंस मास्टर थे लगबग जहां जहां उन्होंने पढ़ाया मैं भी गाओं के आसपास ही रहती थी ड्यूटी मैं भी उनी स्कूलों में पढ़ा हूं तो कि अधरका ढ़ दर्दी मुझे पता है आपने तो सर दर्द पे बहुत बच्छी मरम लगा दिया है अभी हम ने हमें लगानी आप ने तो कर दिया ये काम के बीचर दिल्ली का वह टीचिंग के सीवा और कोई काम नहीं नीकर करेगा हैं हमारे यह हुलटा की साफ बादी सारी हर बात हम भी यही करने वाले हैं पंजाब में पंजाब के वह टीचिंग के अलावा और कोई काम नहीं करेंगे सिर्फ अभी सेंसस आ रहा है देश का तो हमारे पास एक लेटर आया था कि 68000 चाहिए हमने का जी हम स्कूलों में कौन बेजेंगे फिर हम काम कैसे करेंगे हमने का सबसे बड़ी डेमोक्रासी में हमने सेंसस में जन गन्ना में हिस्सा लिया हुआ है तो काम भी मिलेगा उनको लेकिन स्कूल खाली नहीं करेंगे हम इस बात के लिए कि को कुई और काम मिल तो इस करांती के लिए मैं श्रे देता हूं अर्विन जी को क्योंने प्राष्पति आपडूल कलाम जी ने कहा कि सपने वह नी होते जो मीन आते है शक्रू अ जो आपको सोंः नहीं को ने सपना ह toothpaste नंबर बन बनाने का सपना इंफ्राषएक्चर में नंबर बन बनाने का सबना जो देश को वो अर्विन जी को और उनकी टीम को फों कि Singapore बाद में याद हुआ था वहां से पिन लेकर आ रहे हैं मतलब कितना फास चले होंगे और हम कितना सलो हैं है और सबसे बड़ी बात है कि इनको चिक्षा के बारे में पता है कि कि शिक्षा का स्तर क्या होना चाहिए कि समय कोई गणतल घंट यह उसमें क्या होता है पेपर कैसे दिये जाते हैं कहीं स्ट्रेस होती है कि खैर कि उसेन बोल्ट का नम सुना होगा आपने कि बड़ इच्छी एक बहुत तेज धावक था बहुत तेज दोड़ाग था दुनिया में रिकॉड तोड़े उसने उसको एक दिन इंट्रिवू किया गया कि आपके कोच कभी देखे नहीं गए ग्राउंड में स्टेडियम म नहीं बनाते आई कार्ड तो कोच आई नहीं सकते तो बड़ रिकॉड हो रहे हंड़े में 200 में 400 में आपको चपो क्यों नहीं आने देते तो नहीं आने देए कोच को में कि इस तो बहुत ही बड़ी पिस्टेक आइंडिया इंट्रनेशनल ऑलंपिक एस ने जमाइका में पल मझबूरी में शिकार करके लाते थे खाना खाने के लिए तो चीते पीछे पड़ जाते थे sap मझबूरी में चीते से बचने के लिए भागना और पेड़ हैं सब कुछ है एं Jang तब बज्जा होगे जिन्दगी के लिए भागना है